असलाम वालेकुम रहमतुल्लाई वरकातु इत्याद में आप सभी का खैर मग्दम है अहम खाबरों की सुर्कियों पर एक लजब फिर एक बार सथाने लगा लॉकडाउन का डर स्कूलों को किया गया बंद कल से एक अपते तर स्कूल रहेंगे बंद पहली क्लास से नभी तक क इक लासिस को बंद करने का किया अधान मंदिरों को बंद करने को लेकर छोटे ताजिरों का एतजाज खुदकुशी करने की दीद धंकी दलगाम में अब दो डोर्स के बाद भूश्टर भी देना शुरू हुकुमत के रवये से आवाम में नाराजी पानी की सर्वराई करने वाले मुलाजमीन का एतजाज आज से जारी शहर को पानी की सप्लाएं कल से होगी बंद कार्पोरेटरों ने बेलगाम डी-सी को मतालबा पेश कर कार्पोरेशन में अब तक दाखला ना देने पर उठाए सवाल रमेश कुर्ची ने की डी-सी बेलगाम यमजी हिरमट से बात चीर अब खबर यत तफसील से वैसे तकरिबन बेलगाम शहर के तमाम ताजीर परिशान है और बेहाल है ना सिर्थ ताजीर बलकि तमाम शहरी अविस डर खौफ के साहे में जी रहे के कहीं फिर से लॉकडाउन परिशित्वों का अलान किसी वजीर अजम रियासती लीडर की जानिव से किया ना जाये महिशत्बूरी तरह मुतासिर है याज अब इसी डर को टक्वियत स्कूलों को बंद करने के फैसले से मिलती नजर आ रहे हैं आज बलगाम टीसीं हिरमट ने एक हफते तक स्कूलों को कित्तुर के एक ही स्कूल में 80 बच्चों को पॉजिटीव बताए जा रहा है क्या इतने बच्चे एक साथ पॉजिटीव हो सकते हैं ऐसा सवाल भी अवाम की जाने से पुझा जा रहा है कि तुर्रानी चन्दमा सेनिक स्कूल में इतनी बड़ी तायदात में तर्वाओं के पॉजिटिव होने से हड़कम मचा हुआ है मजीद ताज्जूप की बात यह है कि ओमिक्रोन ज्यादातर एसेंटिमाटिक कहा जाता है अब इसे क्या कहा जाए पहले सकते हैं जाम बुछकर खामश हैरक में इस बात का तसकरा जारी लेकिन कुछ कहने से रटते हुए भी पाई जा रहे हैं वैसे ज्यादा कुछी निपी उत्यपरी या जगा कंश करीदने की फिर्ली चर्चा अवाम में जारी है कुछ डॉक्टरों ने इमानदारी से काम कर अपनी जान तक गवाई है यह भी उतना ही काबिले तबज्व है लेकिन अक्सर लोगों को अस्पतालों से बुरा तजर्बा ही रहा है लहाजा स्कूलों को बंद करने के बाद कहीं सारे इश्कालात का जाहिर होना भी लेकिन इससे पहले तो यह सब जारी ही था और इसमें वजीर आजम मोदी से लेकर योगी अमिच्छा भी बिना किसी मास्क के देखे जाने की बात कहीं जारी है एक बार फिर कोरोना ओमिक्रों वीकेंड कर प्यूर लोगडाउन से बेजारी का इजार अवाम की जानिब से कि दिया जा रहा है इतना तो सच ही है अपने आपको हिंदुतवादी हुकूमत कहने वाली भाजपा ही मंदिरों को बंद कर रही है और इसी तरफ फिर बंद का एलान जारी रहा तो हम बिलगांग डिसी दफ्तर के सामने बैठ कर खुदकुशी कर लेंगे क्योंकि अब वैसे करनाटक रियासत की भाजपा हुकूमत हमें ना जीने दे रही है और ना ही मरने दे रही है लिहादा भूख से मरने से बेटर है कि हम डिसी दफ्तर के सामने एतजाज करते वे भूख हर्ताल करेंगे इसा मुतालबा राइबाग से चिंजली माय का मंदीर के सामने छोटी ति हम इंसान है मुर्या नहीं जो हमारे सामने चावल पेखने के बाद उसे चूप कर अपना घुजारा करें वेराल इंसाने जिन्दगी की जरूतों को मद्दे नजर रखते हुए मंदिरों को बंद करने का फैसला रद किया जाए ऐसा भी कहा गया वाज़र है कि बेलगाम शह अधोंब तरीक तक थडिया उन्दार हुए मतर कोईड़केस कमी आधर राद राद रान लिफ पाड़िगा जो अलार विए अजरी आंग बोद दनस तटेक्ड़ इंद रहा इंद आ पाड़िए नियु रेशन पटेर रहे अंगेरे ना आट बेकन वेट रहें अद जो एक यंद अधन बंद रहे हुआ है। वाल चलो दो, शापिंग माल चलो दो दो, अल्ला मार्केट चलो दो, बस चलो दो, गवर्मेंट नुक्री गोल दो, नम अंग्रिकोल म्या अश्टा याक ताहिदी है इज पोलिटिकल रेलीज नो बन्दर ना कोईड परते दो. वी मूर वर साइधरे, आंग्रिकार अश्टा अश्टा नुक्सान, शटनले भांध लोक्डाउन आँड बिट्ट रे, ना तोवंधितु माल लेदु आपरत सामागरी मारू दिलनाओ, येल मारू दिलनाओ, ना ब्यारे दंदे यल्रे, इज इज परिस्तिती कंटेनू और अश्टो रे, आपरतो हैं, आपरता मेंडन मारू दिलनाओ, आपड़ालो ओ रे, ना परिस्ता नाओ जनले बिलनाओ, माला दैऴर्फीतती कंटेनू माल चम्योंवड़ा है HeBe Hung Division, का लिचिता अईधर अधल्शन ऍवरो परिस्तिक फेंदी, परंदी लुदा ध्याणी करने करता हमाला परवान की सगड़ाने दियोस्तान मदे नालाच आपर एमचे आनी चुर्मरे प्रसादे विकने चे यासा तिंतिन वर से शिल्लक चोलते ते माल मास होते सगड़ा लुक्सान जाले हमाता घर दार विकुन परण पईशी देला तर फिटत नायते सरखार ना घटलेला निरने कित पर यहां चुकी intra है यही शरकार निवर नुक रियालिया होता है निवर नुक की चै मिरोन का होता है यह होता है तेवार रवरे पर आमाला तो गोर गरी बना रावन खायल पर्मिशन पाइजी कि नो को साव करोड से ज्यादा डोस देकर भारत ने दुनिया में पहला नंबर हासिल करने की बाद कहीं जा रही है अब तो कहीं सारे लोगों के दोनों डोस भी मुकमल होने की बाद सामने आई है लिहाज आज से बुस्टर डोस को भी देना बिलगा में शुरू किया गया है जिन्होंने भी पहला और दूसरा डोस को वैक्सिन ये को शील्ट क और दिगर जिन्दार हजराज शरीक रहे लियाज आवाम में जिस कदर हुकूमतों की जानिव से डरखाउप का माहूल बनाए जा रहा है इस पर भी खासी नाराजगी देखी जा रही है कईों ने इस बात पर भी जोर दिया के पहले तो एक ही वैक्सिर कही जाती थी जिसे अवाम में कोरोना का कोई असर न होगा इसा कहा जाता था फिर दो डोज लेने वालों को जादा तर कोरोना नहोंनी की बात कहीं और अब फिर से बूस्टर के नाम पर वही डोज दिए जा रहे आखिर माजरा क्या है ऐसा सवाल भी लोगों में गश्ट करता पाएगा अब क् नाराजगी का मुकाबला हुकूमते कर पाएंगी क्योंकि सबी जानते हैं कि पांच रियासतों के चुनाओं होने जा रहे हैं इसके बाद करनाटक में बी इंतखाबात हो रहे हैं भाजपा की गिर्तिस साथ का खयाल भी मोधी योगी फिर बंवे हुकूमत को हो सकता है कहीं चुनाओं को मुलतवी तो नहीं किया जाएगा क्या भाजपा हार के मद्दनजर इसी तरहां एमर्जनसी की तरफ तो नहीं ले जारी ऐसे कहीं सवालात आवाम के जहनों में आ रहे हैं और आना लाजमी यह जो भी हो लेकिन आवाम में मौजदा हुकूमतों के मद्दनजर नाराजगी देखी जा रहे हैं अब कुछ लोग सवाल भी पूछने की जुरत करते देखे जा रहे हो सकता है कि आगे आवाज उठाने वालों पर मुकदमे भी दायर किया जा सकते हैं जो भी हो हालात अफरात अफरी के नजर आ रहे हैं क्योंकि आवाम रोजर उटी कारवा बच्चों के मस्तक्विल को लेकर फिक्र में मुपतला है ये तो उतना ही सच है आज कार्पोरेशन की जानिव से पानी सप्लाइग करने वाले मुलाजमीन ने हर्ताल का एलान करते वे जब तक अपनी मांगों को मुकंबल ना किया जाएगा शहर को पानी की सप्लाइग नही एजाम कॉंट्रेक्ट मुलाजमीन की जानिव से लगा जा रहा है लिहाद शहर के पानी सप्लाइग करने के काम को ही बंद करने का एलान करते वे हर्ताल पर जाने का फैसला लिया गया है आज से हर्ताल चुरू हुई है लिहाद आप शहर को क्या पानी की किल्लत का सामना करन पड़ेगा ऐसा सवाल आवाम की जानिव पूछा जा रहा है लेकिन कार्पोरेशन कमिश्णर ने सव मुलाजमीन को मकर्र करके किसी तरह की कमी नहीं होने देंगा इसा बरोसा तो दिलाया आखर पानी की सप्लाइ करने वालों के मांगे हुकूमत क्यों नहीं मंजूर कर ली य पर केल्सकाल आवान्ता माडवान्ता कामगार बंदुगोलू होद इप्पत वा इप्पत वा इप्पत ऐद वर्सकाल दिन्दा नावो महानगर पालिके एल्ली हागो जलम बंडेले इल्ली गुतिगी आधर आदरन देली केल्सा मड़कोंत बंदेवे येष्टू सारी नम्मधू कलकल यानन यार्यू तिलकोंदीला ये कोडो अंता चलिवे हन्दोंत सार सम्मलदले नम्ममम मनी परिवारा नम मक्कल सिक्ष्ण वंण नडियोधू कहस्टा हुदे नमगे तायमसोरपो आगे नमगे नोकरी कुमाड़ेको नम समलावन्ना हैच्चमाड़ी कोड मी कर्परशन में करतों वाटर सफ्लाइ उजिवल न गरला अनि अमीं इता दा श्ट्राइक लिए लए अमाले वरत तेनी रोक लावाए ले था बदला कि अमाले अमन जाना धाम अन्च न वर्मीशिन दिल ले लाए अनि बाकि चंदम शरकल में ए श्राइक ले अनि डिके शु है उनसे माफी मांगता है कि हमारे वाज़े से पुरा स्ट्राइक हुआ है और हम यहां पर हम पदाने यह तो उसके लिए हमको पब्लिक का भी सपोट चाहिए अगर हमारे तरफ रिख पेकी तरफ से कि वो बंदे ने अगर पानी नहीं छोड़ा या छोड़ा नहीं छोड़ा तो हमको पता नहीं हो उसका रहेगा तो हमको डायरेक्ली लेंट करो आप अगर पब्लिक की तरह से हमको सपोर्ट मिला तो हमारी चीजे ना हमको ghar सकते हम आमारे घरवालों के चीज़े फुल्फिल कर सकते हैं तो हम भी आप हम आपको सपोर्ट करते हैं पानी के लिए आप भी हमको सपोर्ट करो हमारे पगार के लिए और गांगे बल्गाम कार्पोरेशन इंतखाबात मुक्मल होकर अर्सा गुझा लेकन आप तक न तो कार्पोरेटरों को हल्प लिया गया और नहीं मैर डिप्टी मैर चुनाओं किये गे दिवाली के बाद या फिरादिवेशन के बाद इस तरह किसी ना किसी वज़े से कार्पोरेटरों को कार्पोरेशन में दाखला देने में ताखीर की जा रही है जिसके नतीजे में तरक्याती कामों को अंजाम देना मुश्किल होता जाना लियाजा इन्हें जल्द को मुठालबा देते विए कहा गया बैस सेंब सेंब आपके क्र zijnda साथ? सबसेँआ जो है। मेल डाल जो सेंब सर्ट जो सेंब साथ है. गीरा खेंठ भर साके को मुंहीं। मेर बेरास नाल मेर हैं आज सबसक्राइब तेकनिकल्ज पोई धिने पोई तरह चुछाः जाएयंग तेकनिकल्च पोई पैल कर दूवरी तक जाय कंई तरह पाट जा कर दो समय हैं, तुरुट नाल मेर हैं तक चुछा पोई भीकूड़ो घ्ट अम्हाएयंगे तक टुछाः जो पत्र दिये हैं कि जल से जल उनको अधिखार देना चाहिए लेकिन काईदा में या 73 और 74 अमेंडमेंट जो कहता है जो राजू गंदी कॉंग्रेस पक्षि के हमारे जो पंत प्रदान थे उन्होंने जो जिस एक्ट को बनाये था कि सामने लोगों के हाथ में अधिखार यानि गरिब से गरिब भी आज सब कुछ अधिकार में आ सकता है लेकिन वह एक्ट को यह राजसरकार आज उसको दाद देते नहीं हुए इस बेलगाम शहर महानगर पालिके का जो जो चुनाए गए जो भी नुमाइंदे हैं उनको जो अधिकार नहीं दिया उस अधिकार उ देलगाम शहर में एक और कटल की वारदात पेश आई है जिससे इस मवजू को शहर में जेर बहस देखा गया इतला के मताबि घंदी नगर का नौजवान नुमान दरवाड कर जिसके उम्र 23 से पिछले 2-3 दिनों से लापता था जिसकी लाश कल मारूती नगर यह सी मोटर के खरीब पाई गई नुमान धरवाड करके कतल को लेकर कईयां फुआएं गश्ट कर रही थी लिहाज़ा अब तक कोई सुराख हाथ नहीं लगाए पुलिस तैकिक जारी है कल 11 तारीक बरुजमंगल 3.30 बजे नियाज बेंकट हौल में बेलगाम के मशहूर सहाफी मीम फारुखनान पर लिखी किताब उर्दू सहाफत का दरक्षा सितारा मीम फारुखनान का रस्म इजरा रखा गया मीम फारुखनान ने उर्दू सहाफत को अपनी जिन्दगी के 40 साल दिये हैं इस किताब को जनाब आमानुल्ला निजामी ने लिखिया है इनके जिन्दगी के मक्तलिप पहलों पर बेतरीन अंदाज में रोश्न डालने की कोशिश किया है खबर को सिल्दला यूँ ही चलता रहेगा देखते रही है तिहाद नूश शुक्रिया अल्ला पर दरसल किताब लिखने की पीछे ये तरगीब रही कि मैं फारुखनान सहाथ के साथ पिछले 20 सालों से किसी ने किसी तरह से जुड़ा रहा हूँ तालीमी सरगर्मिया जो स्कूलों में हुआ करती थी उसके रिपोर्ट्स लेकर मैं पहुंचता तो फोरां अकबार के जरीए तमाम तालीमी सरगर्मियां को उजागर किया जाता और अर्दू स्कूलों की हमत अफजाई की जाती इस तरह से एक जो सिलसला पारुखनान साथ क जो सहापत का अगर कोई एक पायदार सहापी है तो फारुखनान साहब हैं जो पिछले 40 साल से मुसलसल जद्व जहत करते हुए उतार चड़ाओ को जहलते हुए जो है इस मकाम तक पहुंचे और बेलगाम में उर्दू अखबारात को जो है जिन्दा रखा ताबिन्दा कई मुखिलात उन्होंने जहले हैं मैंने देखा उनके करीब रहने के बाद उनकी जो सियासी जिन्दगी थी उसका भी मुझे इल्म हुआ और फिर एक मौका ऐसा है कि लागडाउन में जहन इस बात पर आमादा हुआ कि क्यों ना इस सारी हकीकत को इस सारे वाकात को शुरू किया और अरहमदलिल्ला फारुख अनान साथ से जुड़े वे जितने भी लोग थे उल्मा कराम कहिए सहापी हजरात कहिए या फिर अखबारात को जो ताउन करने वाले जो अर्दू के चाहने वाले मुहिबाने अर्दू थे तमामने भी जो है अपने ख्यालात का बिल्कुल खुशदिली से इजहार किया और तमाम को जोडने के बाद आज ये किताब जो है मैं मनजर आम पर लाने के जो है काबल बन चुपा है वैसा मश्ता हम के जनाब आमानला निजामी साहब ने इस किताब को मरत्ब करके मेरी जो सहाफत के तालुक से जो पुर्बानिया थी या फिर सहाफत के तालुक से मैंने जो कुछ जीला इन तमाम चीज़ों को इस किताब में मरत्ब किया गया है और मैं समझता हूं कि ये किताब मुस्तक्विल करीब में अगर कोई मुस्लिम नवजवान सहाफत के मैदान में आना चाहता है तो उसके लिए ये किताब एक रहनमा थाबित होगी अर्दू जुबान और अर्दू सहाफत का तालुक है जिस जमाने में मैंने अखबार शुरू किया उस वक्त लोगों में एक तरह का जौब था अर्दू की तरकी तर्वीज और इशाथ के लिए अवामी जहन तयार शुदा था और उसी का मैंने फाइदा उठाया और इस तरह से ये जोहरे गुफ्तार से जोहरे सहाफत तक ये अखबाराग जोहे बाकाइदा चलते रहे दरमियान में बहुत सारी रुकावटें भी पैदा हुई लेकिन मेरे अंदर जो जुनून और अखबार चलाने की एक दिवानगी थी उस चीज़ ने जोहे इन अखबाराग को 40 साल के उमर बखशी लेकिन आज माहूल वो नहीं है चुनके आज हमारे नوجवान अर्दू जुबान से नापलत है और फिर आज का माशरा जो है वो ना सिर्फ अपनी जुबान बलके तहजीब वो सकाफत से भी दूर होता चला जा रहा है इसलिए आज के जमाने में अखबार चलाना ये जुए शीर लाने के बराबर है फिर भी मेरे सामने एक मिसाल है जनाब अकबाल अहमद जकाती साहब जो इक्तिहाद हफ्त रोजा निकाल रहे हैं ये इनकी कोशिश मैं समझता हूँ कि ये इनकी हिम्मत की दाद देने के लायक है वरना बहुत सारे दर्मियान में अखबारात आए कुछ महीने चले कुछ साल चले और बंद हो गए लेकिन अल्दा का शुकर है कि आज इत्तिहाद नामी अखबार जनाब अकबाल अहमद जकाती साहब की इदारत में चल रहा है और मैं दूआ करता हूँ कि ये अखबार जो है हमेशा जिन्दा रहे कौम और मिल्लत की रहनमाई करता रहे ये किताब जो है वरजाते खुद मेरी बायग्राफी की तरह है जिसे जनाब निजामी सर ने मरतब किया है और इन्हों ने मेरे बच्पन, मेरी तालीम और फिर मेरी सहाफती जिन्दगी के इलावा मेरी सियासी जिन्दगी को भी इसमें जो है पूरी तरह से पेश किया है और इनका लब लबाब यही है कि मैं अगर चाहता तो सियासत के जरिए उस वक्त के बहुत से मुस्लिम काईदीन जिन से मैं मुन्सलिक था खुसूसां मरहूम अजीज सेट साहब जो अपनी जिन्दगी के 40 साल जो है करनाटक रियासत में काबीनी वजीर रहे मेंबर आफ पादलिमेंट रहे मैं इन से बहुत करीब था लेकिन मैं मैं कभी उनके इंफ्लूइंस का या फिर उनके एक्तादार का फाइदा नहीं उठाया चुनके हमेशा मेरे नस्दीक सियासत में जायज और नाजायज ये चीज़ें खड़ी रहती थी इसलिए मैं सियासत में वो कामिया भी हासिल नहीं कर सका जो आज के सियासत दानों ने हासिल की है मैं सियासत दे घर नहीं कर सका फिर नहीं कर दो कर सका फिर नहीं कर सकादार का सकादा है